अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, founder and CEO of Makaan Solutions Private Limited. आपका सफ़र प्लॉट से मकान तक। आज की इस वीडियो में आपको मैं capital smart city overseas central में जिन जिन पार्ट्स पर डेवलपमेंट हो रही है या आने वाले दिनों में जहाँ जहाँ पे डेवलपमेंट के साथ साथ पोजीशन ऑफर किया जाएगा और सोसाइटी ने जो एक कमिटमेंट दी है कि सितंबर 2022 ऑनवर्ड्स हम पोजीशन स्टार्ट कर देंगे, तो उस एरिया के हवाले से एक्सप्लेन करूँगा किन एरियाज़ के पॉसिबली पोजीशन स्टार्ट हो सकता है। Overseas Central कंप्लीट का तो पोजीशन अगर कंप्लीट करती है सोसाइटी तो डेफिनेटली एक बहुत बड़ा एक आप ट्रेडमार्क सेट करेंगे डेवलपमेंट के लिहाज से। लेकिन अदरवाइज़ जिन ब्लॉक्स में या जिस एरियाज़ में पोजीशन पॉसिबल है उस हवाले से, उसके अलावा बल्कि ओवरऑल जो डेवलपमेंट रॉ लैंड की डेवलपमेंट का जहाँ जहाँ काम हो रहा है, excluding the 400 feet road, 400 feet road की मैं पहले एक वीडियो बना चुका हूँ, जो इसका लिंक आपको ऊपर टॉप अगर क्लिक करेंगे आप आई बटन पे तो आपको उसका लिंक मिल जाएगा। अदरवाइज़ 400 फीट रोड के अलावा जो बाकी एक्सक्लूड करते हैं रॉ लैंड के एरिया जहाँ जहाँ पे पोजीशन यानी प्लॉटिंग होनी है, किन किन कटिंग के प्लॉट होंगे, नंबर वन किस किस एरिया में कितनी डेवलपमेंट हुई है और सोसाइटी जो सितंबर 2022 ऑनवर्ड जिस एरिया में पोजीशन स्टार्ट करेगी उस हवाले से एक्सप्लेन करूँगा। अब सबसे पहले बात करते हैं कि सितंबर 2022 में आया सोसाइटी ने जो क्लेम किया कि हम पोजीशन स्टार्ट कर देंगे, तो इज़ इट पॉसिबल कि सोसाइटी इसमें पोजीशन स्टार्ट कर देगी या नहीं। तो नंबर वन ये। नंबर टू कि Overseas Central में ओवरऑल कितने परसेंट काम हुआ है और कितने परसेंट लैंड जो है जिसकी ब्राउनिंग का काम हुआ है, या ओवरऑल जो ब्राउनिंग ब्राउनिंग काम से मुराद ये है कि कितने परसेंट लैंड है जो प्रोक्योर्ड है और बाकी जो लैंड है उसको अभी तक ग्रीन छोड़ा हुआ है, यानी कि लैंड वो मोस्ट प्रॉब्ली प्रोक्योर्ड नहीं है। तो इस अगर पॉइंट को देखें सबसे पहले वाले पार्ट पे कि किस किस एरिया में पोजीशन जो है वो पॉसिबल है, तो Overseas Central में सबसे पहले अगर पोजीशन की बात करें तो Overseas Central में एक ब्लॉक है जिसका नाम है डॉक्टर्स इनक्लेव। डॉक्टर्स इनक्लेव में पोजीशन जो है वो हंड्रेड परसेंट पॉसिबल है, क्योंकि डॉक्टर इनक्लेव के साथ जो प्रीमिसेस हैं उनकी ऑलरेडी स्ट्रीट की जो एसफाल्ट का काम है वो शुरू हो गया है। डॉक्टर इनक्लेव में भी इसका नाम बाद में चेंज कर दिया जाए, बट प्रीवियसली सोसाइटी जब जी एम मुजीब खान ग्रुप्स में पिक्चर्स भेजते थे, जो सोसाइटी के डीलर्स का ग्रुप है, तो उस ग्रुप में जो पिक्चर्स भेजते थे उस पर डॉक्टर इनक्लेव मेंशन होता था। अभी Overseas Central को इसका क्या ब्लॉक का नाम देते हैं, क्योंकि अभी तक सिर्फ मास्टर प्लान लॉन्च किया गया है। मास्टर प्लान से आप लोकेशन का अंदाज़ा तो लगा सकते हैं कि लोकेशन कहाँ पे आएगी Overseas Central की, बट आपको स्पेसिफिकली जो ब्लॉक वाइज प्लॉट्स हैं, यानी ब्लॉक वाइज जो डिस्ट्रिक्ट के अंदर सेक्टर्स होते हैं A B C D E F G H, उनका अभी तक अंदाज़ा सोसाइटी की तरफ से ना अनाउंस किया गया है, ना इसके बारे में एज सच किसी सेल्स पार्टनर को नॉलेज है कोई। जब तक सोसाइटी की तरफ से प्रॉपरली एक मैप लॉन्च नहीं किया जाता सेक्टर वाइज, तो किसी भी एरिया के डेवलपमेंट का अंदाज़ा लगाना थोड़ा मुश्किल होता है, स्पेसिफिकली उन एरियाज़ का जिनकी सिर्फ रॉ लैंड हो और उसके बारे में एज सच कोई स्पेसिफिकली डेजिग्नेटेड ना हो कि यहाँ पे किस साइज़ की कटिंग या किस साइज़ के प्लॉट्स होंगे। इसकी सबसे बड़ी एग्जांपल ओवरसीज़ ईस्ट और ओवरसीज़ प्राइम के ब्लॉक्स हैं, जहाँ पे सेक्टर वाइज आप देखें मैप के, मैंने रिसेंटली ओवरसीज़ ईस्ट की पूरे ब्लॉक्स की, तमाम ब्लॉक्स की जितने ब्लॉक ओवरसीज़ ईस्ट में हैं वो डेवलप्ड हैं या नॉन डेवलप्ड हैं, मैंने तकरीबन दो घंटे की वीडियो बनाई थी कंबाइन करके। तो उसमें मुझे आइडिया था कि हर एक सेक्टर का कि उसमें कौन सी सीरीज़, कौन सी स्ट्रीट पे कौन से प्लॉट्स हैं। इस तरह मैंने अभी ओवरसीज़ प्राइम की सीरीज़ बना रहा हूँ, जिसकी मैंने जे ब्लॉक तक, इनफैक्ट के ब्लॉक तक मैंने ये वीडियोस पोस्ट कर दी हैं और आगे जो बाकी एक दो ब्लॉक्स रहते हैं उसकी वीडियो पोस्ट कर दूंगा। और बाकी जो Overseas Central, ओवरसीज़ प्राइम के अंदर जितने मेन रोड्स बन रहे हैं, मेन बुलेवर्ड्स बन रहे हैं, उसके हवाले से मैं सेपरेट वीडियो पोस्ट कर दूंगा। वो इसलिए मेरे लिए ईजी है क्योंकि उसके आपको प्रॉपर एक मैप मिल जाता है और उस मैप पे प्रॉपरली एक चीज़ों को डेजिग्नेट कर पाते हैं कि यहाँ पे इस इस यहाँ पे इस साइज़ की कटिंग के प्लॉट्स होंगे। अब Overseas Central की बात करें तो Overseas Central की ओवरऑल जो सोसाइटी ने मास्टर प्लान लॉन्च किया है, जिसकी जोनिंग रेगुलेशन है, जहाँ पे यहाँ पे ये जोन्स होंगे, थर्टी सिक्स से थर्टी सेवन जोन्स हैं, जिसमें एजुकेशन जोन्स हैं, जिसमें आपके सिलिकॉन वैली है, जिसमें आपका फाइनेंशियल जोन है, डिफरेंट एरियाज़ हैं। इस तरह Overseas Central के स्पेसिफिकली ब्लॉक वाइज अभी तक मैप लॉन्च नहीं किया जाएगा, जो मोस्ट प्रोबेबली अभी जनवरी में मैप की सिलेक्शन, जब प्लॉट की सिलेक्शन मैप पे ऑन होगी तो उसके बाद उस एरिया उसका मैप आ जाएगा, तो उसके हवाले से डिटेल वीडियोस बन जाएंगी। फॉर द टाइम बीइंग हम अजम्पशन लगा सकते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं, या जो मास्टर प्लान पे आप कलर्स की डेजिग्नेशन है, उन कलर की डायमेंशंस हैं, उससे आप देख के बता सकते हैं कि हाँ ये किस साइज़ के प्लॉट यहाँ पे पॉसिबल हो सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं जी मास्टर प्लान पे कि कौन से साइज़ के प्लॉट जो हैं वो कहाँ पे अवेलेबल हैं। फॉर द टाइम बीइंग अगर देखा जाए तो जो दो क्लियर कट अगर साइड पे आप विजिट करते हैं तो दो एरियाज ऐसे हैं जहाँ पे आपको बड़ा क्लियर एक बोर्ड्स लगे हुए नज़र आते हैं कि यार यहाँ पे इस चीज़ की कंस्ट्रक्शन हो रही है। जैसे गोल्फ कोर्स के आप देखें तो ये मेन बुलेवर्ड जो Executive Block बी से आगे की तरफ मूव करता है और जो चार सौ फीट रोड को कनेक्ट करता है, मेन बुलेवर्ड चार सौ फीट रोड के साथ जो Executive Block कनेक्ट करता है जो ब्रिज को, उसके साथ साथ राइट साइड पे गोल्फ कोर्स का जो एरिया है वहाँ पे कंस्ट्रक्शन हो रही है और कुछ बिल्डिंग्स हैं या कुछ आपको स्क्रीन पर नज़र आ रही हैं, कंप्लीट भी हो गई हैं। इसकी बैक साइड पे एक बोर्ड लगा हुआ है जिस पर लिखा हुआ है गोल्फ कोर्स फैसिलिटेशन सेंटर। जब गोल्फ कोर्स के अगर आप ओवरसीज़ ईस्ट वाली साइड से देखें तकरीबन पाँच से छः होल्स ऐसे हैं जिन पे काम मुकम्मल हो गया है। इस तरह यहाँ पे गोल्फ कोर्स के प्रीमिसेस के साथ भी अभी आगे प्रॉपरली कंस्ट्रक्शन का आगाज़ हो गया है। अब गोल्फ कोर्स की जो अगर देखा जाए स्पीड कंस्ट्रक्शन की तो बहुत तेज़ है comparison to the rest of the districts या रेस्ट ऑफ द ब्लॉक्स। जैसे ओवरसीज़ ईस्ट की बहुत अच्छी स्पीड है, ओवरसीज़ प्राइम की बहुत अच्छी स्पीड है, Overseas Central की स्पीड भी अच्छी कह सकते हैं। Executive Block की बहुत बुरी स्पीड है, एग्जीक्यूटिव टू ब्लॉक की बहुत बुरी स्पीड है, हार्मनी पार्क ईस्ट की बहुत बुरी स्पीड है और हार्मनी पार्क सिलिकॉन वैली की स्पीड अच्छी है जो हार्मनी पार्क टू होगा क्योंकि वहाँ पे ब्राउनिंग हो चुकी है सारे एरिया में। तो गोल्फ कोर्स के अंदर जो है उसकी स्पीड मैं कंपेयर करूँ, जिस चीज़ को अभी तक सेल भी नहीं किया गया, ना बेचा गया है, ना उसको मैप पे शो किया गया है, उस चीज़ पे भी बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हो रही है। यानी साइट पर अगर आप विजिट करते हैं तो आपको प्रॉपर वहाँ पे कंस्ट्रक्शन, गोल्फ कोर्स का जो फैसिलिटेशन सेंटर है प्रॉपर उस पर कंस्ट्रक्शन नज़र आती है। तो ये एक स्पीड जो है मोस्ट प्रोबेबली क्योंकि आगे गोल्फ कोर्स के जो मॉडल विलास हैं वो रेडी हो चुके हैं और आने वाले शायद आप कह लें कि चार महीने से छः महीने में लॉन्च कर दिए जाएँ कैपिटल हिल्स लेक व्यू ब्लॉक में, और जो उनके मॉडल विलास हैं उनको गोल्फ कोर्स के अंदर भी लॉन्च किया जाएगा। तो शायद यही रीज़न है कि यहाँ पे ज़्यादा स्पीड दिखाई जा रही है। फिलहाल मास्टर प्लान पर देखते हैं कि एरिया कौन सा है और बाकी जो डिटेल्स हैं मैं वीडियो में आगे जाके एक्सप्लेन कर दूंगा। इस वक्त मैं स्क्रीन पे capital smart city का मास्टर प्लान देख सकते हैं और मास्टर प्लान में अब जो आज की video basically overseas central district के हवाले से है, जिसके बारे में तमाम बहुत सबसे अगर ज़्यादा इन्वेस्टमेंट्स कही जाएँ मेम्बरान की तो Overseas Central ब्लॉक में ही हैं। बाकी जो ब्लॉक्स हैं उनकी इन्वेस्टमेंट जो है as compare to overseas central के कम है।
उसकी रीज़न ये कि Overseas Central को 2019 में लॉन्च किया गया था और अभी तक इसमें जो है बुकिंग थी वो रिसेंट रिसेंट डेट तक ओपन थी। तो अभी इसकी वजह से यहाँ पे बहुत ज़्यादा फाइल्स जो सेल आउट हुई हैं, लेकिन उसकी तरफ से सोसाइटी का प्रॉपरली जो मास्टर प्लान है वो तो अभी दो महीने पहले लॉन्च किया गया है। इसके अलावा सोसाइटी की तरफ से इसकी बैलेटिंग अनाउंसमेंट से दो साल पहले कुछ भी अनाउंस नहीं किया गया था। तो सोसाइटी की तरफ से अभी इसकी जब बैलेटिंग अनाउंसमेंट हुई है तो उसके बाद इस ब्लॉक के हवाले से हम एक इंश्योर हुआ है कि इसकी लोकेशन कहाँ पे बनती है। इससे पहले इसकी लोकेशन जो थी हम प्लॉट सेल करते वक्त बस कहते थे कि जी मोटर वाली साइड पे होगा, यानी कि ओवरसीज़ ईस्ट अगर ये है तो हम कहते थे मोटर वाली साइड पे Overseas Central होगा। इसके अलावा किसी सेल्स पार्टनर के पास इंक्लूडिंग मी कोई आइडिया नहीं था, कोई डिटेल नहीं थी। बट अब सोसाइटी की तरफ से चूँकि इसका प्रॉपरली मास्टर प्लान लॉन्च कर दिया गया है तो अब सोसाइटी की तरफ से ऑफिशियली हम बता सकते हैं कि ये जो प्लान है मास्टर प्लान में Overseas Central वाकई मोटरवे के साथ, यानी कि अगर आप ये आपका मोटरवे के साथ इंटरचेंज है और इस इंटरचेंज से अगर आप इन होते हैं, करंटली आप इस स्पॉट पे आते हैं, तो ये वाला एरिया Overseas Central से स्टार्ट होता है, जिसका पुराना नाम डॉक्टर्स इनक्लेव था, अभी इसका नाम Overseas Central में ही इंक्लूडेड है। ये भी सारा Overseas Central की प्रीमिसेस हैं, ये भी सारी Overseas Central की प्रीमिसेस हैं। और जो मैंने गोल्फ कोर्स फैसिलिटेशन सेंटर की बात की थी वो ये बिल्डिंग बन रही है। मैं अगर इसको गूगल और सेटेलाइट की इमेजेस को शेयर करूँ, यहाँ पे ये जो कंस्ट्रक्शन नज़र आ रही है ये गोल्फ कोर्स फैसिलिटेशन सेंटर है जो गोल्फ कोर्स के अंदर कंस्ट्रक्शन हो रही है। अगर इसकी मैं recent up to date site images की बात करूँ तो ये आपको फर्स्ट ऑफ जनवरी 2022 का जो अपडेटेड मैप है गूगल और सेटेलाइट पे आप उसको देख सकते हैं कि ये गोल्फ कोर्स फैसिलिटेशन की जो कंस्ट्रक्शन हो रही है जहाँ पे, और इसके साथ इस एरिया में कुछ कंस्ट्रक्शन हो रही है। अगर आप इसको मैप पे देखें तो मैप पे ये वाला एरिया तो Overseas Central कुछ प्लॉट्स बनते हैं जहाँ पे एक कनाल और I guess ये सात दस मरला के प्लॉट्स होंगे। और इसकी बैक साइड पे ये वाला एरिया सारा जो बनता है ये गोल्फ कोर्स के अंदर सेंट्रल का एरिया है, यानी गोल्फ कोर्स के अंदर जो फैसिलिटेशन सेंटर या जो बिल्डिंग्स बन रही हैं उसकी प्रीमिसेस का एरिया आता है जहाँ पे भी कंस्ट्रक्शन हो रही है। इसके अलावा सेकंड एरिया देखा जाए जिसमें काफ़ी ज़्यादा आप कह लें कि स्पीड है थोड़ी सी comparison to the rest of the block, वो ये एरिया है जिसका पुराना नाम था डॉक्टर इनक्लेव, और डॉक्टर इनक्लेव का अभी जो करंट स्टेटस है ये Overseas Central में ही आता है। देखा जाए तो ये जो प्लॉट्स बनते हैं इसमें कनाल के जो प्लॉट्स हैं और कुछ आपको बारह मरला के प्लॉट्स हैं, इनकी रॉ लैंड ही है अभी तक। मोस्ट प्रोबेबली सोसाइटी की तरफ से इसको अभी तक प्रिक्योर नहीं किया गया या जो भी इश्यूज़ हैं अभी तक यहाँ पे काम नहीं हुआ इस रॉ लैंड पे। ये आपको कनाल के प्लॉट्स कुछ नज़र आ रहे हैं मोस्टली, बल्कि कनाल के प्लॉट हैं ये जो दस मरला या बारह मरला या जो भी साइज़ की कटिंग्स होंगी यहाँ पे। बाकी प्लॉट्स पे मोस्टली एरिया ऐसा है कि जहाँ पे डेवलपमेंट हो चुकी है। और ये सारा एरिया, ये आपको कुछ वाटर बॉडी नज़र आ रही हैं, टू वाटर बॉडीज़ हैं, एक तो 400 फीट रोड के अंदर आ जाएगी तो ज़ाहिर सी बात है इसको तो ख़त्म कर दिया जाएगा, इसको फिल कर दिया जाएगा, यानी इसको ख़त्म करके यहाँ पे इसके ऊपर अब ब्रिज तो पॉसिबल नहीं है। वैसे सोसाइटी की तरफ से दो ब्रिज बनाए जा चुके हैं, तीसरा ब्रिज सिल रिवर के ऊपर बन रहा है तो मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है यहाँ भी ब्रिज बन जाए, बट मेरा नहीं ख्याल क्योंकि ये बहुत छोटी वाटर बॉडी है, छोटा रिजर्वायर है, तो सोसाइटी की तरफ से इस रिजर्वायर को सेव किया जाएगा और अपोजिट साइड पे ये जो रिजर्वायर है इसको सेव किया जाएगा। और इस रिजर्वायर को इन दोनों की जो वाटर बॉडीज़ को कनेक्शन के लिए बीच में यहाँ से एक मेन फुट मेन 400 फुट रोड के नीचे अब यहाँ पे एक ड्रेनेज की लाइन है जो बिछाई जाएगी और डायरेक्टली इन दोनों बॉडीज़ को, वाटर बॉडीज़ को आपस में कनेक्ट करेगी, यानी कि जो भी बरसाती पानी हो सोसाइटी में, वो सारा का सारा यहाँ पे प्रिजर्व हो जाए, उसकी वेस्टेज ना हो। क्योंकि ये वाटर बॉडी छोटी वाटर बॉडी है और 400 फीट रोड की प्रीमिसेस में आती है, इसलिए इसको मेरा ख्याल ख़त्म कर दिया जाएगा, क्योंकि मास्टर प्लान में ये 400 फीट रोड की प्रीमिसेस में आ रही है, आपको नज़र आ रहा होगा यहाँ से। ये 400 फीट रोड गुजर रहा है यहाँ से, गेट प्रिंसिंग के साथ है और उसके सामने जो मेन रोड पे भी कमर्शियल आठ मरला के, इनकी भी अभी तक नॉन डेवलप है, क्योंकि ये भी रॉ लैंड में आते हैं, तो इन पे भी कंस्ट्रक्शन अभी डेवलपमेंट जो ब्राउनिंग है वो नहीं हुई। जहाँ तक बात है इन प्लॉट्स की जो कनाल वाले हैं, इनकी ब्राउनिंग भी नहीं हुई, और जो पीछे बारह मरला के कुछ आप कह लें कि ये वाला एरिया जो कनाल का एरिया सारा बनता है फिफ्टी परसेंट तकरीबन हो गया है, फिफ्टी फिफ्टी फाइव परसेंट, और ये वाला जो एरिया है दस मरला का तकरीबन सेवेंटी सेवेंटी फाइव परसेंट की ब्राउनिंग हो गई है। अगर मैं गूगल अर्थ पे इसको थोड़ा सा रिवर्स करूँ, मैं बाकी एरियाज का भी एक्सप्लेन करता हूँ, बट ये चूँकि पहला एरिया आता है गोल्फ कोर्स का, तो सॉरी सेंट्रल का, तो पहले मैं इसी की एक्सप्लेन करता हूँ ताकि आपको अच्छा आइडिया मिल जाए कि प्रीवियसली यहाँ पे क्या था और आज की डेट में यहाँ पे क्या है। बल्कि एक बहुत अच्छी बड़ी वाटर बॉडी पहले यहाँ थी जिसको अभी काफ़ी हद तक कम कर दिया गया है, यानी कि यहाँ पे इसकी फिलिंग करके कॉम्पैक्शन कर दी गई है। ये सारा एरिया जो था ये वाटर बॉडी ही थी यहाँ पे। अच्छा, प्रीवियसली थोड़ी सी इमेजेस का देखें, ये इमेजेस आपको जो नज़र आ रही हैं दैट इज़ मई 2020। उससे प्रीवियस अगर देखें आप अप्रैल 2020, तो वहाँ पे तब भी ऐसे कोई एरिया था, मतलब रॉ लैंड ही थी यहाँ पे, ऐसा कोई डेवलपमेंट नहीं हुई थी। 19 में 20 में ऐसा कुछ नहीं थी। ये सारे जो चेंजेस आपको नज़र आ रहे हैं, मैं दोबारा से मूव करता हूँ फ्रॉम बैक टू फॉरवर्ड। ये आपको नज़र जो आ रहा है सारा स्टेटस, ये रिसेंट डेज़ का है। ये आज की जो इमेजेस हैं देखिए fifth of May sorry May twenty twenty one की इमेजेस हैं, देन जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी वन, और उसके बाद इमेजेस अभी तक गूगल अर्थ पे अपडेट नहीं हुई। इसके अलावा जो दूसरा Overseas Central का पार्ट है वो कुछ यूँ है, मैं इसको मैं आपको थोड़ा रोटेट कर देता हूँ ताकि आपको अच्छा आइडिया मिल सके। जो मोटरवे के साथ प्रीमिसेस हैं जहाँ पे बेसिकली यूनिवर्सिटीज़ वगैरह बननी है, उन एरियाज़ में भी काफ़ी काम हुआ है। जैसे ये वाला एरिया है, अगर मैप पे देखा जाए तो ये न्यू टेक यूनिवर्सिटी का एरिया है जिसकी तकरीबन तकरीबन ब्राउनिंग जो है वो फिफ्टी परसेंट मुकम्मल हो गई है, और बाकी स्टूडेंट हॉस्टल का जो एरिया है इस पर काफ़ी ब्राउनिंग हुई है। और अगर सेंट्रल का ये वाला पार्ट देखा जाए, इस तरफ वाला पार्ट, तो इस पर भी काफ़ी ज़्यादा ब्राउनिंग हुई है। बट मेनली फोकस जो है वो 400 फीट रोड से ये वाली जो साइड है, फोर हंड्रेड फीट रोड से अपोजिट साइड, जिसमें ये वाली प्रीमिसेस बनती हैं, ये वाली प्रीमिसेस सारी, इन प्रीमिसेस पर काफ़ी तेज़ी से काम हो रहा है। मैं आगे अभी आपको साइट वीडियो दिखाता हूँ, उसके बाद मैं एंड पे जाके जो मास्टर प्लान में दूसरा पार्ट है वो सेंट्रल का ये वाला पार्ट, इसकी मैं आपको साइड फुटेज भी दिखा दूंगा और बाकी जो इसके हवाले से डिटेल्स होंगी मैं वो वीडियो में आगे जाके एक्सप्लेन कर दूंगा। Again back to real time footage, और इस वक्त जो अपनी स्क्रीन पर फुटेज आप देख रहे हैं गोल्फ कोर्स के अंदर जिसका फैसिलिटेशन सेंटर बन रहा है। अगर आप साइट पर विजिट करते हैं तो Executive Block का जब आप ब्रिज क्रॉस करते हैं, जिसकी कंप्लीशन ऑलमोस्ट मुकम्मल हो चुकी है लेकिन अभी तक उसको ऑपरेशनल नहीं किया गया, यानी कि आप ब्रिज के नीचे से गुजर के जाएंगे Executive Block में, आप ब्रिज को क्रॉस करके उसमें से गुजर नहीं सकते क्योंकि अभी तक उसकी कंप्लीशन जो है वो फाइनल स्टेज के बाद उसको भी ऑपरेशनल करना बाकी है। तो आप गोल्फ कोर्स के जो ब्रिज को क्रॉस करते हैं तो आगे जाके आपका जो मेन रोड है जो कनेक्ट करता है फोर हंड्रेड फीट रोड को, उस रोड के साथ राइट साइड पे जो गोल्फ कोर्स का एरिया बनता है जहाँ पे I am आर एच आई की बिल्डिंग के लिए काम भी स्पेस रिजर्व कर दी गई है। Institute of medical and research health institute की बिल्डिंग जो है, जिसके प्रॉपरली जो ऑफिस हैं कंस्ट्रक्शन से पहले जो बनाए जाते हैं वो बनाए जा चुके हैं, जो आपको साइट पे प्रॉपरली विजिबल होंगे और वहाँ पे उनको उनका स्टाफ जो है जिसने कंस्ट्रक्शन करनी है वो भी मिल जाएगा। इसके अलावा जो गोल्फ कोर्स फैसिलिटेशन सेंटर की बिल्डिंग है जिसकी कंस्ट्रक्शन सोसाइटी की तरफ से इटसेल्फ की जा रही है, जो भी स्क्रीन पर आप देख भी रहे हैं, यहाँ पे बड़ी स्पीड से काम हो रहा है। यानी कि इस अगर आप एरिया को जाकर विज़िट करें तो मैंने जब लास्ट विज़िट किया था इस वीडियो बनाने से पहले तो यहाँ पे एज सच कुछ एग्जिस्टेंस में नहीं था, ये टू वीक्स पहले की बात है। लेकिन टू वीक्स के ब्रेक के अंदर अंदर यहाँ पे अगर आप विज़िट करते हैं साइट पे तो आपको बहुत ज़्यादा स्पीड नज़र आती है। उसकी रीज़न ये है कि ये वाला एरिया सारा जो है सोसाइटी इट सेल्फ कंट्रोल्ड है और सेल्फ कंट्रोल के अलावा सोसाइटी ने यहाँ पे जब गोल्फ कोर्स की प्रीमिसेस को ओपन करना है तो इस फैसिलिटेशन सेंटर का होना ज़रूरी है। मैंने पहले भी जब मैं आपको मैप एक्सप्लेन कर रहा था तो मैंने गोल्फ कोर्स का जिक्र काफ़ी ज़्यादा दफ़ा किया था। उसकी रीज़न ये है कि गोल्फ कोर्स के जो विलास हैं जो साइड पे block A street number one overseas east में बनाए जा रहे हैं, उनकी कंस्ट्रक्शन जो है तकरीबन अपने फाइनल फेज़ में चली गई है, यानी कि उसके मॉडल विलास जो हैं वो मुकम्मल हो गए हैं। और सोसाइटी की तरफ से जो चार से पाँच गोल्फ के होल्स हैं जिनमें फोर, फाइव, थर्टीन और ट्वेल्व होल नंबर, उनकी कंस्ट्रक्शन भी तकरीबन जो उनका प्रॉपरली काम है मुकम्मल हो गया है। प्लस जो अभी कोरियन ग्रास उस पर लगाई जानी है गोल्फ कोर्स के लिए प्रॉपरली, उसकी अभी ग्रास की जो प्रॉपर प्लांटेशन है उसका काम का आगाज़ हो जाएगा। तो इस गोल्फ कोर्स की प्रीमिसेस को इसलिए काफ़ी ज़्यादा स्पीड से तैयार किया जा रहा है ताकि फ्यूचर में जब भी smart city के अंदर पोजेशन स्टार्ट हो और चार सौ फीट रोड से आप अंदर smart city में एंटर हों, मेन मेन इंटरचेंज से एंटर हों, four hundred feet road cross करें तो सामने आपको एलिवेटेड साइड पर गोल्फ कोर्स का एक लैंडस्केप नज़र आए जो सोसाइटी की वैल्यू बढ़ाने में काफ़ी ज़्यादा इजाफा करेगा। अब बात करते हैं जो ऑन the other hand जो Overseas Central की मैंने एरिया नॉमिनेट किया है, जिसमें कुछ कनाल के प्लॉट्स ऐसे हैं जिसका तकरीबन फोर्टी से फिफ्टी परसेंट एरिया ऐसा है जो अभी तक नॉन डेवलप्ड है। यानी मैं बात कर रहा हूँ डॉक्टर्स एक्स डॉक्टर इनक्लेव और करंटली जिसको Overseas Central कहा जाता है उस एरिया की। तो फोर्टी से फिफ्टी परसेंट एरिया जो है वो भी अभी नामुकम्मल होने की वजह वजूहत ये हैं, कुछ डिफरेंट रीज़न हो सकती हैं, but in my opinion maybe उसकी लैंड प्रोक्योरमेंट अब तक सोसाइटी की तरफ से नहीं की गई, इसलिए उसको ब्राउनिंग का काम नहीं हुआ। क्योंकि एच आर एल जैसे ग्रुप और एच आर एल जैसे ग्रुप के लिए मशीनरी इतनी ज़्यादा, इतनी मैसिव तादाद में आपकी साइट पे मशीनरी मौजूद है तो आपके लिए कोई भी चीज़ जो है उसको डेवलप करना वो that is more than easy. तो इसलिए उस इसकी जो आप अजम्पशन लगा सकते हैं कि शायद इसकी जो लैंड है उसके शायद सम इश्यूज़ हों, उस वजह से उसको काम नहीं किया गया। बहरहाल जो चार सौ फीट रोड है उसकी अगर उसकी डेवलपमेंट की बात करें तकरीबन टू पॉइंट एट किलोमीटर का पैच ऐसा है जिसकी ब्राउनिंग का काम हो गया है। बाकी जो काम है उस पर भी काम जब स्टार्ट होगा, क्योंकि आठ नौ किलोमीटर रोड है तो थर्टी परसेंट एरिया ऐसा है जिसकी कॉम्पैक्शन और प्रॉपरली लेआउट प्लान जहाँ पे नज़र आता है। बाकी एरिया जो है उसको अभी तक टच भी नहीं किया गया, यानी कि वहाँ पे भी प्रोक्योरमेंट के इश्यूज़ हो सकते हैं। I am no not so certain because society का लैंड डिपार्टमेंट मेरे अंडर नहीं है, बट मैं अज्यूम लगा कर सकता हूँ। जब आप साइट विजिट करते हैं तो आपको ज़ाहिर सी बात है अंदाज़ा हो जाता है कि ये ज़मीन हमारे पास है और ये ज़मीन नहीं है। तो डेफिनेटली इस अंदाज़े के मद्द को मद्देनज़र रखते हुए मैं ये बात कर रहा हूँ। अभी आजकल जो स्पीड है सारी उसकी Overseas Central का ज़ाहिर सी बात है सोसाइटी ने पोजीशन अनाउंस किया हुआ सितंबर में, but in any case central के अलावा गोल्फ कोर्स की प्रीमिसेस स्पीड काफ़ी ज़्यादा है। जो आपको ट्रक्स खड़े हुए नज़र आ रहे हैं, ये गोल्फ कोर्स की दूसरी साइड जो बनती है, गोल्फ कोर्स के अपोजिट साइड जहाँ पे सेंट्रल का काम हो रहा है उसके साथ खड़े हुए हैं, यानी 400 फीट रोड की अपोजिट साइड पे यहाँ पे बड़ी हैवी मशीनरी काम कर रही है। और इसके साथ साथ बिल्कुल डॉक्टर एनक्लेव का जो एरिया है वो भी मुकम्मल रेडी हो रहा है। अब दोबारा मैप पे वापस जाते हैं और मैप पे आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि अभी आप इस पार्ट से ऑनवर्ड जो वीडियो देखेंगे जिसमें डॉक्टर एनक्लेव के अलावा जो बाकी Overseas Central का एरिया है जो मेन रोड से साउथ साइड साउथ साइड पे आता है, यानी मेन रोड जो है चार सौ फीट की रोड वो नॉर्थ साइड पे उसका इंटरचेंज है और साउथ साइड पे जो रोड की दूसरी तरफ काम हो रहा है मैं उसके हवाले से वीडियो में आगे जाकर एक्सप्लेन करता हूँ। बट पहले मैं आपको गूगल अर्थ लोकेशन पे मैप पे एक्सप्लेन कर दूँगा वो वाला एरिया जो है उसकी डेवलपमेंट कैसी है। Again back to the map of capital smart city, और अगर इस मैप पे हम देखें capital smart city की तो इस वक्त जो करंटली डेवलपमेंट हो रही है वो इस डॉक्टर एनक्लेव के इस वाले पार्ट में हो रही है। लेकिन हम अगर दूसरी साइड पे देखें, ये इंटरचेंज के साथ जो पार्ट है ये वाला सारा पार्ट है जहाँ पे बहुत यानी एसफाल्ट काम जो है इस एरिया में और कुछ पार्ट जो है वो इस एरिया में काम हो रहा है। 400 फीट रोड की जहाँ कम्पैक्शन हो रही है ये बनता है आपके, अगर आप चक्री रोड से आ रहे हैं तो आपकी नॉर्थ साइड बनती है, ये बनती है आपकी साउथ साइड, साउथ साइड कह लें या आप कह लें साउथ वेस्ट कह लें साइड को। इस साइड को जो Executive Block बी के सामने ये वाटर बॉडी है, इस वाटर बॉडी के साथ ऑपोजिट साइड पर जो एरिया आता है। अगर हम ओवरऑल बात करें तो ओवरऑल जो है capital smart city में Overseas Central की प्रीमिसेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा एरिया है। ज़ाहिर सी बात है कि एक वीडियो में उसको पूरी प्रीमिसेस दिखाना पॉसिबल नहीं है, लेकिन अगर ओवरऑल देखा जाए तो capital smart city में जितना एरिया है उसकी एट्टी परसेंट से ज़्यादा लैंड ऐसी है जिसकी ब्राउनिंग का काम हो रहा है। अगर मैं आपको गूगल अर्थ लोकेशन पे वो स्पेसिफिकाई कर दूँ स्पेसिफाई कर दूँ कि कौन सा एरिया ऐसा है जहाँ पे अभी ब्राउनिंग का काम हो रहा है, ये सारा सेंट्रल का एरिया है ये वाला। मैं सिर्फ इसी को सेंटर रखूँगा ताकि आपको लोगों को अच्छी क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिल जाए। ये हम गूगल अर्थ लोकेशन पे आ गए हैं। अब मैं मैप को थोड़ा सा डार्क करता हूँ फिर लाइट करता हूँ, आपको आइडिया हो जाए। ये मैंने बता दिया कि इस वाले एरिया में तकरीबन सिक्सटी परसेंट एरिया ऐसा है जिसकी लैंड जो है प्रिक्योर्ड है और उसमें सारा काम हो रहा है, ब्राउनिंग हो रही है बड़ी तेज़ी से। और ये चार सौ फीट रोड का एरिया जो इस पार्ट से लेके इस पार्ट तक प्रॉपरली उसकी प्रिक्योरमेंट भी हो चुकी है और वहाँ पे प्रॉपरली काम भी हो रहा है और प्रॉपर आपको लेआउट प्लान भी इसका नज़र आता है इस पार्ट में। जो मैं अक्सर जिक्र करता हूँ कि टू पॉइंट एट से टू पॉइंट सेवन किलोमीटर का एरिया ऐसा है जहाँ पे काम हो रहा है। ओवरऑल जो मेन बुलेवर्ड है इसकी जो लेंथ है that is over eight to nine kilometres, but इस एरिया में भी जो है फॉर द टाइम बीइंग अभी काम हो रहा है। अगर हम सेंट्रल की बात करें, सिर्फ सेंट्रल को स्पेसिफाई करें और सिर्फ सेंट्रल को, तो इस पार्ट में जो डॉक्टर एनक्लेव वाला पार्ट है वो तो एक्सप्लेन कर दिया शुरू में कि वो ये है, उसके अलावा ये वाले पार्ट पे काम नहीं हो रहा। अगर हम इस पार्ट को बात करें यानी कि साउथ साइड की इसकी बात करें तो इस Overseas Central के इस पार्ट को ये पैच निकालते हैं, ये वाली पॉकेट में अभी ज़मीन आई थिंक रिक्वायर्ड नहीं है, ये यहाँ पे काम नहीं हो रहा। बाकी जो पार्ट है जितना यहाँ पे डेवलपमेंट ब्राउनिंग तो हो चुकी है ऑफ कोर्स, और यहाँ पे क्योंकि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ना आप कह लें कि डीप किस्म के वो एरिया था और इसकी यहाँ पे जो प्रॉपर फिलिंग हो कॉम्पैक्शन होने वाला काम है यहाँ पे आई थिंक काफ़ी ज़्यादा हुआ है। इस काम में, इस पार्ट में काफ़ी ज़्यादा लैंड ऐसी थी जो अनइवन लैंड थी, यानी कि जो पहाड़ियाँ और ये वाला सिलसिला होता है, इस पार्ट को भी जो है लेवल किया जा रहा है और इस पार्ट में मज़ीद जो है आने वाले दिनों में डेवलपमेंट होगी। इस पार्ट की अगर आपको मैं रिसेंट डेज़ की इमेजेस दिखा दूँ, हम स्पेसिफिक करते हैं सिर्फ इस पार्ट को, मैं मैं आपको थोड़ा सा रोटेट कर दूँ ताकि आप लोगों को एक क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिल सके। ये सारा मैप आपके सामने जो है Overseas Central का एरिया है। मैं इसको सिर्फ रॉ लैंड जो है वो आपके सामने रखूँगा ताकि आप लोगों को आइडिया मिल सके तो कि प्रीवियस डेज़ में आज की डेट में जो है ये एरिया ये कुछ यूँ दिखाई देता है, यानी फर्स्ट ऑफ जनवरी 2022। अगर इसको मैं थोड़ा सा मैप को रिवर्स करूँ, सेवन्थ ऑफ सॉरी जुलाई 2021, ऊपर आपको टाइमलाइन नजर आई कि इस टाइमलाइन में आप टाइम स्टैम्प्स को फॉलो करके अभी सारा खुद एरिया टैली कर सकते हैं। जुलाई 2021 कुछ एरिया यूँ दिखाई देता था। प्रीवियसली मई 2021 में एरिया कुछ यूँ दिखाई देता था। देन जनवरी 2021 में ये एरिया जो था इसमें इस वाले एरिया की तो स्पेशली कोई एग्जिस्टेंस ही नहीं थी और इस वाले एरिया की मोस्टली कोई एग्जिस्टेंस नहीं थी, सिर्फ ये वाला पार्ट एग्जिस्ट करता था। ये वाला पार्ट थोड़ा सा है जो एग्जिस्ट करता है और ये वाला पार्ट है जो थोड़ा सा एग्जिस्ट करता है, अदरवाइज ये एरिया एग्जिस्ट नहीं करता। मई 2020 अगेन कुछ भी एग्जिस्ट नहीं करता। अप्रैल 2020 सेम स्टेटस, कुछ भी एग्जिस्ट नहीं करता। एंड जून 2019 कुछ भी एग्जिस्ट नहीं करता। यानी smart city की तरफ से जब Overseas Central की बुकिंग का आगाज़ किया गया था तो यहाँ पे लैंड पे ज़मीन पे कोई भी काम नहीं हुआ था, यानी ज़मीन पे कुछ भी एग्जिस्टेंस नहीं थी, रॉ लैंड थी सारी, ब्राउनिंग का काम भी आगाज़ नहीं किया गया था। तो यानी सोसाइटी की तरफ से प्लॉट को पहले बेचा गया, फिर लैंड को प्रिक्योर किया गया और अभी उस पर डेवलपमेंट की जा रही है। तो ये थोड़ा सा एक टिपिकल मॉडल बन जाता है smart city को, ये जो मॉडल भी चल रहा है बड़ा एक टिपिकल सा अंदाज़ है। ऐसे ही आमतौर पर सोसाइटीज़ में किया जाता है कि पहले प्लॉट्स को बेचा जाता है, उन पैसों से बाद में लैंड प्रिक्योर की जाती है और इसी लैंड को बाद में डेवलप किया जाता है। चूँकि एच आर एल की प्रोजेक्ट है तो उनकी थोड़ी स्पीड ज़्यादा बेहतर है comparison to the rest of the projects in Rawalpindi और Islamabad domain, but end of the day model उनका सेम ही वही है जिस तरह रूटीन का मॉडल चलता है हाउसिंग सोसाइटीज़ का, सेम वही मॉडल चल रहा है। अब मैं दोबारा टाइम स्टैम्प्स को पहले मैं पीछे करता हूँ ताकि आप लोगों को आइडिया मिल जाए। दिस इज़ फेब 2019, कुछ भी नहीं था यहाँ पे। जून 2019 अगेन कुछ भी नहीं एग्जिस्ट करता था। नवंबर 2019 कुछ भी एग्जिस्ट नहीं करता था। अप्रैल 2020 नथिंग एग्जिस्ट्स।
जुलाई 2020 सेम स्टेटस, कुछ भी एग्जिस्ट नहीं करता था। जनवरी 2021 तक Overseas Central में कोई डेवलपमेंट नहीं हुई थी। चलो मैं मार्च और बीच में पार्ट निकालता हूँ। अभी अब ये जो लास्ट थ्री इमेजेस है ना, ये बड़ी नोटिसेबल है कि एक साल के अंदर यहाँ पे एच एल की जो स्पीड की मैं बात कर रहा हूँ कि एच एल का प्रोजेक्ट हो तो स्पीड किस तरह से बेहतर हो सकती है, कितनी स्पीड इंप्रूव कर सकती है, ये आपको इससे अंदाज़ा हो जाएगा। अब देखें ये है जन, ये इमेजेस जो हैं ये जनवरी 2021 की हैं और ये इमेजेस जो हैं ये आपको नज़र आती हैं, ये है मई 2021 की। मई 2021 में आपको जो पॉकेट्स सारी पहले ग्रीन नज़र आती थी वो सारी पॉकेट्स अभी आपको ब्राउन नज़र आती हैं, तो इसमें बड़ा डिफरेंस आया। अब अगली इमेज में आपको मज़ीद डिफरेंस क्लियर होगा। Then again next is July 2021, again काफ़ी फ़र्क पड़ा है। यानी कि तीन ये जो इमेजेस है ना, इससे पूरा Overseas Central डिफाइन हो जाता है। ये 2021 की इमेजेस हैं, यानी आज से एग्जैक्ट 12 महीने पहले ये सारा एरिया कुछ ऐसे दिखाई देता सैटेलाइट इमेजेस के मुताबिक। देन मई में ये सारे एरिया में इस तरह काम हुआ। देन जुलाई में मज़ीद पैचेस जो हैं उनको ब्राउन कर लिया गया और अभी ये मई तक, सॉरी जुलाई 2021 तक अपडेट है। वैसे जब हम मैप स्टार्ट करते हैं तो इस पर लिखा आता है 2022, जनवरी 2022, लेकिन बेसिकली ये जो आप रिवर्स करते हैं मैप को तो आपको लास्ट जो अपडेटेड इमेजेस मिलती हैं that is of July 2021। इससे ज़्यादा आपको अपडेटेड आपको इमेजेस नहीं मिलती। ये Overseas Central का ओवरऑल पार्ट है। मैंने ट्राई किया मैं इस वीडियो को जितना डिटेल में जा सकूँ कि बहुत सारे मेंबर सवाल करते हैं Overseas Central <coughs> की डेवलपमेंट के हवाले से, तो Overseas Central की प्रॉपरली मेरे पास ब्लॉक वाइज मैप नहीं है। जब वो आएगा तो इंशाल्लाह मैं वो वीडियोस बना दूंगा। For the time being Overseas Central की कंपाइल्ड वीडियो है, इसको जिन मेंबर्स के लिए इन्वेस्टमेंट है डेफिनेटली उसको देखें, जिनकी इन्वेस्टमेंट नहीं है तो आपका टाइम वेस्ट बिल्कुल ना करें मुकम्मल, क्योंकि ये वाली जो वीडियो है बेसिकली उन मेम्बरान के लिए है जो ऑलरेडी Overseas Central में इन्वेस्ट कर चुके हैं 2019 से लेकर 2021 तक। अभी तक जो इन्वेस्टमेंट हुई है Overseas Central में उसका स्टेटस कुछ यूँ है। Again back to real time footage, और इसमें आप देख सकते हैं जो Overseas Central में डेवलपमेंट जो कुछ ब्राउनिंग का पार्ट आगाज़ हुआ है, कुछ मजीद पार्ट जो ब्राउन हुआ है। मैं भी आपको गूगल अर्थ लोकेशन पे जो पार्ट भी एक्सप्लेन किया Overseas Central का, वो काफ़ी ज़्यादा मैसिव पार्ट है, काफ़ी बहुत एक बड़े पैच ऑफ लैंड है जो पहले जनवरी 2021 से पहले एग्जिस्ट ही नहीं करता था। और आज की डेट में अगर आप गूगल सैटेलाइट इमेजेस पर देखते हैं तो आपको एक बहुत बड़ा पार्ट ऐसा है जो पिछले लास्ट कह लें तकरीबन एक बारह महीने के अंदर अंदर वो डेवलप हुआ है। और इसमें बहुत सारा पार्ट ऐसा है जहाँ पे प्रॉपरली स्ट्रीट पे सीवरेज का काम भी हुआ है। ये स्पेसिफिकली बात कर रहा हूँ मैं कुछ एरिया की जो सेंट्रल के साथ जो गेट पे सिंक्ड है उसके साथ लेफ्ट साइड पे वाक़ है, वहाँ पे सीवरेज का काम भी हुआ है, एसफाल्ट का काम भी और बाकी काम जो है वो काफ़ी स्पीड से हुए हैं। इसके अलावा जो ब्राउनिंग वाला ओवरऑल काम है, मैं भी ट्राई करूँगा कि जब इसका अगले महीने प्रॉपरली ब्लॉक वाइज मैप आ जाएगा, ब्लॉक वाइज मैप से मुराद के एक आप डिफाइन कर सकते हैं कि कौन सा एरिया कहाँ पे लोकेट करता है, तो उसकी मुनासबत से मैं तमाम ब्लॉक की डिटेल वाइज वीडियो इंशाल्लाह बना के पोस्ट कर दिया करूँगा। क्योंकि जिन मेम्बरान ने 2019 से पहले smart city में इन्वेस्ट किया था, इनफैक्ट 2019 के बाद इन्वेस्ट किया था, बीच में कोविड पीरियड के दौरान भी उन्होंने अपनी इन्वेस्टमेंट पे इंस्टॉलमेंट्स अपनी जारी रखी, इवन तो दुनिया पूरी में बिल्कुल स्टैंड स्टिल की पोजीशन थी इकॉनमी की, वहाँ पे कोई काम नहीं हो रहा था। तो smart city में साइड पे काम रुक गया था, दुनिया में सारे ऑपरेशंस रुक गए थे, लोगों की जॉब्स चली गई थी, सब कुछ चला गया था। लेकिन कुछ मेम्बरान ने फिर भी अपनी इंस्टॉलमेंट्स जो है रेगुलरली पे की। तो उन मेम्बरान का हक बनता है कि सोसाइटी की तरफ से जब उनकी डेवलपमेंट स्टार्ट हुई है तो उनको रेगुलर उसकी अपडेट्स मिलती जाएँ। मैं अपने ओन पे जिन मेम्बरान को मैंने सेल किया हुआ है उनको वैसे तो अपडेट करता रहता हूँ, बट मैं ट्राई करूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा Overseas Central की वीडियोज़ बनाऊँ ताकि इन जनरल भी जिन मेम्बरान ने इन्वेस्टमेंट की हुई है उनको अपनी इन्वेस्टमेंट पर प्रॉपर फॉलोअप मिलता रहे। इसके अलावा जो Overseas Central के अलावा बहुत सारे मेम्बरान मुझसे Executive Block का पूछते हैं। To be honest executive block तक अभी मेरी एक्सेस ही पॉसिबल नहीं है, हमारी डेवलपमेंट इस तरह से नहीं हुई। मैंने एग्जीक्यूटिव टू ब्लॉक एक वीडियो बनाई थी, मैं आने वाले दिनों में इंशाल्लाह पोस्ट भी कर दूंगा कि एग्जीक्यूटिव टू ब्लॉक में कुछ एरिया में जो है ब्राउनिंग का काम हुआ है, बाकी जो Executive Block है ओवरऑल जो एग्जीक्यूटिव वन ब्लॉक है उसमें एज सच कोई मजीद चेंजेस नहीं आए other than block C. Block C में थोड़ा सा जो इंटरनल रिंग रोड है आर वन जिसे कहते हैं उस पर थोड़ा काम हुआ है। जैसे smart city में ओवरसीज़ ईस्ट का एक आर वन रोड है, इस तरह Executive Block का भी एक आर वन रोड है, उस पर थोड़ा सा काम हुआ है। इसके अलावा बाकी काम नहीं हुआ। So this was it from today. अगर आपको smart city में बुकिंग के बारे में कुछ मालूमात चाहिए तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पर अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solution dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।